तेरी मोहबत ने दिल में मकाम कर दिया मैंने भी अपना दिल ये लाहौर रंग के नाम कर दिया लिखा नसीब में है मेरे तो बस ये रोना और कोई दिल से खेले इसको समझ खिलाना सोचता हूँ कैसे मैं खुद को रोक पाऊंगा सामने कुमार सानू मैं लिपट जाऊंगा रो दूँगा मैं जाने जाँ आजाँ जाँ जाँ सूरत दिखा मेरे यार अजिए प्रग्राम में आप से बढ़िए आप से गुजारिश करूंगी आप हमें कुछ सुना दें जी बिलकुल तेरी महबत ने दिल में मकाम कर दिया तेरी महबत ने दिल में मकाम कर दिया तेरी महबत ने दिल में मकाम कर दिया बहुत खुबसूरत और बहुत अच्छी आवाज आपकी अच्छा इस आवाज के बाद मैं आप से कहना चाहूंगी कि हमने सुना था कि आपको कुमार सानु कहा जाता है पाकिस्तानी जी तो आपकी जो आवाज है बहुत उनसे सिमिलर हैं अप उनके फैन हैं रियाज़त उस तरह से करते हैं क्या सीन है मैं रियाज़ गया रहा तो नहीं करता मुझे बच्पन से लिए गौड गफ्टेड़ है मुझे बच्पन से शौक था अभी तो खेर एक महिना डेड हो गया जब से ये मेडिया वालों के चकर में आया हूंदा गागा के वैसे भी थोड़ा ना यानि के गलाव सेट हो गया क्यूंकि सुबह से शाम तक इंटर्विव होते रहते हैं रात को एक एक बज़े तक मेरे शूर हो गया अप जी रात को अलाम दुलिल्ला में लाक रात में भी गया हुआ था नहीं तो बहुत अच्छी बात है न अच्छी टाइम ने मिल रहा तो इस चीज को एंजॉय किया जाए ये भी मीडिया वालों की वज़ा से सुनते थे ना के मीडिया में बड़ी पावर है बड़ी पावर है ये अब मैंने देख भी लिया मैं मान गया के मीडिया वाले चाहें तो इंसान को जमीन से असमान तक और आसमान से चाहें तो जमीन पर ले इतना मैं समझ गया हूँ नहीं अल्या आपके जो चीजे होते ना आपकी जो काम होते है वहरे का एक टाइम लिखा होते है उसके मताबर की चीजे होना होती है और हर कोई जो है तो बस तरफ वसीला बनता है बिल्कुल ये चीजे में मे सौंग सुनने शुरू कर दी है तो एक दफा एक दोस्त ने बोला बड़ा एक प्यारा सा दोस्त था उसने बोला कि मैं जब भी ये सौंग लगा कर सुनता हूं या सुनती हूं तो मुझे ऐसे लगता है कि जैसे आप गा रहे हो तो फिर मैंने यानिके इस पर थोड़ा तव काम किया है फिर जिंदगी में कुछ उतार चड़ा हो इस तरह के आते गया के एक इतना टैलेंट होने के बावजूद भी में मेनत मजदूरी करने पर मजबूर हो गया अभी आपने मेरा अकसर वीडियो में देखा ही होगा कि मैं मजदूरों के साथ काम कर रहा हूं लेकिन ये यह बहुत अच्छी बात होती है दूसरी बात हिए हिए कि आप वो बात खा गय यह ने मजब अशगा पताया नी कि आपक अवाज मिलती है यह एक दोस्तने कहा क्या के वो लड की थी आप उस पताने से कतरा रहें थैं आप ? लड़की थी तो फिर उसके बाद जब आपको आपको रेकोगनेशन मिल गई एक लोग आपको पसंद कर रहे हैं तो आप किसको कहता है कि आप डिफरेंस तो विल्कुल भी ने रहा है ने अब जो इस लाइफ जो मैं अब जी रहा हूं पहली बात तो एक अब बी तक भी मैं है खुद कुछ जोड़ता हूं काहीं यह सब सपनागा तो नहीं क्यूंकि चान्द दिन पहले की बात आम मजदूरों के साथ काम करता था और मैं रिक्षे में बैठके इलाके नवाब साहब से ठोकर तक आने के लिए भी मेरी जेब में पैसे नहीं होते थे तो मैं अपने ठेकेदार से लेता था और आज मुझे बड़े-बड़े न्यूस चैनल से यहां तक कि मुझे इंग्लंड तक से दुबई तक से इंडिया तक से लोग लेने के लिए आ रहे हैं आज आपका शोग खतम करने के बाद अमने विडियो शूट करने जाना है तो तीसरा सांग जो ओडियन्स की फरमेश पर मैंने अर्दू की है पहले मैंने पंजाबी सांग किये तो फिर ओडियन्स ने कॉमेंट्स किये कि आप कुमार सानु को गा रहे हो तो कुमार सानु क्यों नी गाते फिर पंजाबी में क्यों आ गये तो फिर मैंने और्दू के लिए अब उर्दू ही गाना है मैंने उर्दू सांग किया है उसकी भी मैं आपको बिलकुल जरूर आप सुनाएं मैं बेवफा नहीं हूँ कैसे तुझे बताओं मैं बेवफा नहीं हूँ कैसे तुझे बताओं अफसाना बेवसी का कैसे तुझे सुनाओं मैं बेवफा नहीं हूँ कैसे तुझे बताओं लिखा नसीब में है मेरे तो बस ये रोना अर कोई दिल से खेले इसको समझ खिलाऊना ये दाग बेवफा ये मुझे को समझ नहीं हूँ मुझे को समझ नहीं हूँ मैं बेवफा नहीं हूँ कैसे तुझे बताओं मैं बेवफा नहीं हूँ और एक बात मैं कहना चाहूँगा ओडियंस से भी और अगर वो भी सुन रही है तो उसे भी कि मुझे किसी ने बेवफाई का नाम दी है अच्छा तौ मैं सबसे यही पूछना चाहूँगा अच्छा घर से बेवफाई मैं हुआ वो लड़की के पीछे उसके पीछे और आई देखें कि मैं कहां पहुँच गया वो वहीं पे नहीं है रो रही है मीडिया वालों के तरले कर रही है कि मुझे पाकिस्तानी कुमार सानु का नंबर चाहिए जब वो मुझे कॉल करते हैं तो मैं उनको यही जवाब आगे से देता हूँ उनको बोलो कि सलीम सजाद को मरे दो साल हो गए और अब सिर्फ पाकिस्तानी कुमार सानु का नंबर है मार नहीं किसी लिए लेकिन मुझे बताएं कि वजह क्या बढ़िती वजह कि जितनी मेहनत मैंने उस पे की उसको मैंने एक स्टार बना दिया खुद कुछ अपने अपने शौक को छोड़ दिया मैंने अपने शौक को मार दिया अब ही वह वह सोचल मीडिया पर इन हैं जो जिनकी बड़ा मुबैल भी नहीं रखने देता होगा क्योंकि अब वह दूसरे आथों में चलीगी अच्छा सरी तो अब तो उससे कोई मुबैल भी नहीं रखने देगा तो पहले वह शोचल मीडिया पर थी यानि कि वो मैंने एक सौंग किया था तो मेरे साथ एक लड़की मॉडल लगी जब अच्छी खासी अर्निंग होने लगी तब वो गरवाले गरवालों को बड़ी प्यारी लगने लगे और वो उससे ले गए लेकर उसे तो सोचना चाहिए था ना कि इसने मेरे लिए सब को छोड़ा है आज मैं अपनों के पास जा रही हूं तो इसको किसके सारे छ जिन्दगी गुजारा है आगे लाने वाले उसको आप थे जी तो लास्ट पर क्या कहकर दी क्या कहकर छोड़के गई वैसे बस अपने पेरेंट्स के साथ गई है उदर जाकर मुझे काल किया कि अब मैं आपको ब्लोग करने लगी हूं तो मैंने अब नहीं आना मेरी आसमत लगाईएगा तो दो साल फिर कैसे निकाले उसके वह एक तीन चार मा तो मैं एक दरबार पर पड़ा रहा हूं जाने के खुद की ओश भी नहीं थी ना खाने की ना पीने की ना नहाने की तो कितने साल का इसक इसक मेरी वाइफ थी वो वो मेरी वाइफ थी और मेरी तीसरी वाइफ थी तो यानि कि शादी के तीन साल बात जाके मुझे यानि कि उससे प्यार हुआ था अच्छा वो भी उसकी अच्छायां देख के हुआ था मैं यह नहीं कहता कि मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि उसने ऐसा क्यूं किया क्यूं उसने माँ को घर से निकाल दिया यहां तक कि उसकी ममा का आपरेशन हुआ था और टाके भी अभी तक नहीं खुले थे लेकिन उसे घर से निकाल दिया और चार साल तक ना अपनी माँ से बात की ना वहां गई तो फिर पूरी प्लैनिंग के साथ जैसे कहते हैं उसकी माँ ने मुझे पटाया मुझे से भाद चीत करती रही उसके बाद फिर मैंने शुला करवा दी बस वह सुला करवाई पाओं पर कुलाड़ी या कुलाड़ी पर पाओं समझ ले तो यह गाना फिर आपने उसकी याद में लिखा है कि मैं बेवफा नहीं लेकिन अब वह उसके लिए मात LigOLski मैं लेकिन पेगाम है कि अब मैं बेववा हूं सरी है अब आप बेववखा हैं तो चोती की तैयरी यहा मैंने शादी यह नहीं करनी आप में अपने यह कह आगर आप ठीक से नहीं रख सके तो उनकी वजा से किसरा अबस तकाओ कियो छोड़ी करनें की तब की तो मिरजी से हैं झो बीकरियोisesti है लेकिन अगर मेरे वह दूसरे तो बीए या कोई बी तो मुझे आप सलीम आप अपना जो इस फैमिली सिटुएशन यहां पर जो भी आपके आपको देखते वे कुमार सानु का कोई हमें गाना सुनाएंगे जिसमें आपके जो अलफाज है ना उसके अंदर अदाईगी हो जाए सब कि अफैमिली को देखके अपने जो भी हलात हो कियाता है उसको मज़े नज़र रखते हुए कुमार सानु साब का जो कोई काना हो यह कोई भी जो आपको पसंदे मैं कोई भी आपको सुना देता हूं कोई भी क्योंकि यह ज़रा डिसाइड करने में थोड़ा टाइम लग जाएगा और हम इस वक लाइब बैटे है इस वक सानु मैं लिपट जाऊंगा रो दूँगा मैं जाने जाँ आजा जाँ जाँ सूरत दिखा मेरे यार बहुत दिन हुए हैं देखे हुए तूजिया अब तो जैसा के समझते हैं को कोई इनसान की आखरी खौइश होती है तो अब तो मेरी तो बस सिर्फ एक ही खौइश है कि मैंने अपने अस्ताद से मिलना है और यह ओडियन चाहे तो यह हो सकता है यह चाहें तो मुझे इतना वाइरल कर सकते हैं के मेरी अधिये खौयश कौमार सानु सहाब तक पहुंचा सकते हैं कि अगल का एक शागेर्द जो पाकिस्तान में 1990 से उनको शागेर्द मानके बैठह है मैं वह वो उनका इंतुधार कर रहे हैं का मुंतजिर है कुमार सानु सहाब तो एक ओजी टालेंड जिसे और जनरेशन कहते हैं, हम 90s भी उनके सौंग से उनका से सुनकर बढ़े हुए है मैंने उनके साथ डूट सौंग भी किया, स्टार मेकर पे, हमार सानु साथ के साथ शायद अगर वह सुन भी रहे होंगे तो उन्हें याद होगा कि उन्हों ने मेरी वीडियो उठाके बैस्ट अफ लग का कमेंट किया था मुझे अच्छा वाव तो मैं वही हूँ लेकिन उस वक्त जरा मैं देखने में और था और अब देखने में और हूँ शायद ये मुझे पहचान नहीं सके होगे लेकिन मैं वही हूँ इनके साथ मैंने डूट सौंग किया था हम से बदल गया वो निगाहे तो क्या हुआ जिन्दा है कितने लोग मोहबत किये बगैर हम से बदल गया वो निगाहे तो क्या हुआ ये सांग मैंने किया था अच्छा ये अपने उनके साथ किया था ये डूट किया था एक तरह से तो खाहिश पूरी हो गई भी आपके दुबारा मिलने क्यों हाईश है आप दुबारा सामने सामने जैसे हम बैठे हैं इस तरह मैं कहता हूं कि वो उनके साथ बैठके गाऊं और फिर वो अपने मुझे मुझे कहें जो मैं खुछ सुन सकूं कि वो मुझे क्या कह रहे हैं बदले में अच्छा मुझे बताएं सलीम आप इस तरह से काम करते थे आपने कहा कि मेहनत में तो कोई हर्ज नहीं है जो भी काम कर रहे हैं वो बेहतरी होता है तो आपकी जो दोस्त अहबाब हैं जो अभी भी मस्दूरी करते हैं तो उनके पास जाते हैं उनसे मिलते हैं उनको कैसा इस इंटर्विव जो के अभी मेरे खाल में 24-25 मिलियन तक पहुंच गया है दो वीक में तीन वीक में पच्छी मिलियन तक पहुंच गया है जितनी मेरा तो अभी किसी के पास नमबर नहीं है लेकिन उनके जानने वाले या उनके रेलिटिव में जितने भी हैं सब उनको ओ यार आप लोग कितने खुश नसीब हो कि आप इतने बड़े स्टार के साथ रह रहे हो क्योंकि वो सारे उसे इंटर्विव में मेरे पीछे खड़े हुए थे तो उनसे मीडिया वालोंने कुछ सवाल भी किये थे उन्होंने जवाब भी दिये तो उनको भी लोग काफी कॉल इसनी बु लंदी पर पहुंचने के बात भी वो आपके साथ ही है और जिस ैद गड़ को मैंने खुद जिस बील्डिंग को मैने जो लाइध आका षए रहने के लिए कि इसको अब ना तो बेचना है ना इसको रेंट पर देना है गाड़ी भी मुझे दे दीए और वहां पर और मुझे studio बना के भी दे रहे हैं, उस पर उन्होंने यानिके 20 लाख अन्वेस किया studio के लिए, तो या अच्छा लगता है, जा रहे हैं, आपका वक्त चल रहे हैं, जी ये audience के प्यार की वज़ा से, अगर audience मुझे इतना प्यार ना देती तो, audience के बगार star कोई भी है, कुछ मेरा आखरी सवाल आपसे ये है, कि आपको लगता नहीं है कि कभी ऐसे लगता हो कि जितनी बुलंदिया मिल रही हैं, या जितने लोग आप पैचान रहे हैं, ये तो मुझे पहले ही छोड़ जाती, तो मतलब मेरा time जदी अच्छा हो जाता है, पहले कि अभी भी यारी के ज सुक्रियादा करना चाहूंगा जो उस दर्बार पे गया अपने बचों के साथ, और उसने मुझे वहां देखा, तो उसने कहा यार ये बंदा तो बड़े कमाल का सिंगर है, और एक टिक टॉकर भी हैं, दोनों अस्बंड वाइफ, और ये यहां क्या कर रहा है, वो मुझे अपने घर ले गया वहां जाके मुझे खाना शाना खिलाया, मुझे नहलाया, मुझे कपड़े लेके दिये, तो मुझे वीडियो निकाल के दिखाई कि यार जिसके लिए तुम खुद पागल हो गया हो, वो तो अभी तक भी इतना खोश है अपनी फैमिली के साथ, और तु कि उस वक्त मेरे पास मुबाइल तक नहीं था, तो फिर अभी एक शक्स मेरे साथ मौजूद बैठे हैं यहां, मैंने इन से बात की, कि यार मुझे सेयद फरूक अली जैदी कि मैंने यार कोई नोकरी कोई काम मुझे डूंड के दें, इन्होंने मुझे का ठीक है आप इदर कि दोस्ते जो पहले पूछते नहीं ते अब साथ हैं आपके, यह तो बहुत अच्छी बात होती है, मैंने पर फिर लास्ट मिनट है, कोई आखनी सोंग सुनाना चाहेंगे, जी बिल्कुल्ट खता तो जब होके, अम्हाले दिल किसी से कहे किसी को चाहते रहना कोई खता तो नहीं किसी को चाहते रहना कोई खता तो नहीं बहुत जबर्दस, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने के लिए और अलापाक आपको और काम्याब करें किसी कम्हालेawan दिल किसी कहा रहें